Hello everyone and welcome to CUET U PG के लिए एकमात्र चैनल जो कि आपको मिल जाएगा यूट्यूब पे, जिस पे आपको मिलती है सारी वो जानकारी जिससे आप ये कर सकते हैं पेपर को क्लियर, और वो है Adda247 का लॉ चैनल। आ, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने आया हूँ कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में अगर आप कोई से भी कोर्स के लिए सीयूईटी में पीजी में अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पर आप अपनी प्रेफरेंस शीट कैसे भरें। तो प्रेफरेंस शीट भरने के लिए इंपॉर्टेंट ये है कि भाई देखिए, जहाँ पर कम चॉइसेस है लॉ में आपके पास चॉइसेस तीन ही हैं, तो सी एल सी है, एल सी वन है और एल सी टू है, तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। लेकिन उसके साथ साथ ही आपको जो एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि जो बाकी कॉलेजेस हैं उसमें आप पिछले साल की एक कट ऑफ देखें, प्लस एक लिस्ट बना लें पूरी कि ये मेरे टॉप टेन कॉलेजेस हैं या टॉप फिफ्टीन कॉलेजेस हैं, उनको आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट के हिसाब से हायरार्की में वन टू फिफ्टीन भर दें। उसके बाद जितने कॉलेजेस हैं उनको आप किसी भी रैंडम उसमें भर सकते हैं। जैसे आपको पता है कॉलेजेस लाइक SRCC हो गया, दौलत राम हो गया, हंसराज हो गया, मिरांडा हाउस हो गया, स्टीफन्स हो गया, रामजस हो गया, हिंदू हो गया, ये खालसा हो गया, ये सारे कॉलेजेस आपके अच्छे हैं। वेंकटेश्वर अच्छा है, लेडी श्री राम अच्छा है, उसके बाद आपका गार्गी अच्छा है, उधर जीसस ने मेरी अच्छा हो गया, ये आपने भर दिए। इसके नीचे के जितने भी कॉलेजेस हैं आप उसको भर सकते हैं। बेस्ड आप इसके हिसाब से जब आप प्रेफरेंस लिस्ट बनाते हैं, उस प्रेफरेंस लिस्ट के हिसाब से आपको जब कॉलेज अलॉट होता है तो उसमें आप अपग्रेड का ऑप्शन भी भर सकते हैं बाद में, और उसको आप अगर चाहते हैं कि भैया नहीं मेरे को कॉलेज अच्छा मिल गया, अब मैं इसे फ्रीज़ करना चाहता हूँ, तो आप उसे फ्रीज़ भी कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान इस चीज़ का देना पड़ेगा कि जब आप इसको भरते हैं और जब आगे चलते हैं तो आपको प्रेफरेंस लिस्ट इसलिए दी जाती है कि आप अपने ध्यान से कॉलेजेस और कोर्स के हिसाब से अपनी प्रेफरेंस लिस्ट को भरें कि अगर मेरा कोर्स है इस कॉलेज में, अगर वो मिलता ही नहीं है तो मैं उस कॉलेज को मैं भरूंगा क्यों, मैं उस कॉलेज को भरूंगा जहाँ पर मुझे लगता है कि हाँ मुझे जाना है। तो मुझे स्टीफन से अगर जाना है और मेरे पास मतलब मैंने कॉमर्स का कोई कॉल कोर्स भरा ही नहीं है, तो maybe S R C C I will not fill, है ना, I will fill some other college. तो उस हिसाब से आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट को भर सकते हैं। प्रेफरेंस लिस्ट भर अगर ढंग से और कायदे से आप भरते हैं तो चांसेस आपके काफ़ी बढ़ जाते हैं कि आपको एक अच्छी जगह पे एडमिशन मिल जाए। ठीक है, तो वो एक बहुत ही अच्छी इंपॉर्टेंट खबर है आपके लिए कि आप उसको करें और ध्यान से रखें और प्रेफरेंस लिस्ट को ध्यान से भरें, क्योंकि ये जो प्रेफरेंस लिस्ट है ये प्रेफरेंस लिस्ट के बेसिस पे भी काफ़ी कुछ डिपेंड करता है कि आपको कौन सा कॉलेज मिल सकता है। हो सकता है कि आपका स्कोर अच्छा हो लेकिन आपने प्रेफरेंस लिस्ट में एक अच्छा कॉलेज नीचे भर दिया हो। अभी जैसे हम जब क्लैट की प्रेफर ये काउंसलिंग चल रही थी तो एक बच्चे के स्कोर इतना अच्छा था लेकिन उसने जो कॉलेज था वो भरा ही नहीं, उसने नीचे भर रखा था और उसको वो मिला ही नहीं, उसको उसके ऊपर वाला कॉलेज मिल गया और उसको वहाँ जाना नहीं था। तो ऐसे कहीं कई बार प्रेफरेंस लिस्ट में ऊपर नीचे हो जाता है। तो ध्यान ध्यान से भरिएगा, थोड़ी रिसर्च करिए। अगर आपको कहीं दिक्कत आ रही है तो आप हमसे भी जुड़ सकते हैं, पूछ सकते हैं, क्योंकि प्रेफरेंस लिस्ट को भरना और कायदे से भरना वो है बहुत ज़रूरी। ठीक है, तो ये सब चीज़ों का ध्यान रखिएगा। बाकी अपने सर्टिफिकेट्स का ध्यान रखिए, अच्छे से उनको बना लीजिए, देख लीजिए। परफॉर्मा आपको दे रखा है उन्होंने अपने इंफॉर्मेशन बुलेटिन में। इनकम सर्टिफिकेट तीस इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस के बाद का होना चाहिए और आपकी माइग्रेशन सर्टिफिकेट और आपका जो मिनिमम एलिजिबिलिटी सर्टिफिकेट है अगर आपके पास नहीं है तो उसके डिक्लेरेशन, उसके सेल्फ अटेस्ट जो करना है उसको करने के बाद आप आ, उसको अपलोड करें। 31 अक्टूबर 2024 उसकी लास्ट डेट तक आपको दिया जाएगा एक्सटेंशन, ठीक है। तो एक तमाम चीज़ें हैं, उसके लिए हमने वीडियोस अलग अलग डाल रखी हैं, जाके देखिए उसको और अपना CSAS पोर्टल पे जाके रजिस्ट्रेशन अच्छे से कर लिए। 25 मई लास्ट डेट है इसको करने की, ठीक है। All the best, take care.